इससे नौकरी मिल लग्यून को ज़िल में मोधी जिस से दिखात है नितीज से दिखात है तो तो वहाँ जाए ना जिसने भी जलाई है जो भी सुड़न्ट जिसको भी नौकरी चाहिए कम जब यह मत करें कि किसी अंजाना अंट में गारी चला गजला प्रेस वाली की गारी को नहीं छोड़ा, देखिए, दिखाईए ज़रा, कहां गहते हैं, पार्क करते हैं, आप क्या करते हैं, स्टुडेंट हैं आप भी, बात कर लेने दीजें न भाईया, बात कर लेने दीजें, कि अगए, इतना है, कि जिसने भी जलाई है, जो भी शुररंट, जिसको भी नौकीरी चेये, कम सकंब ये मत करें कि किसी emsखान अजन अपकी Sup miste जला के जलना, बहुत मुश्कल से अंदम गारी लेता है और जब गारी खाड़ी करके जाता तो कहां थी यहाल पे रेलो पुली सोच कहां थी आज यह इतनी तदात में कड़े हैं क्या कर लेंगे पहले कहां गए थे सब किसी नहीं भी जलाई है वो आए है हाँ पर में सामने आओ बोले यह इंसाफ है क्या इससे नौक नी मिल लें कि उनको जेल में अरो मोदी जी से दिखका तर नितीज से दिखका तो तो वहाँ जाए है ना अब यहां पर पुलिस प्रशासन क्या कर लेगी मुझे यह बताईए क्या कर लेगी यह बताईए यहां पर प्राइवेट गारियों को जला दिया गया है नहीं मतलब एक हजार की संख्या में जो आते हैं वो कुछ भी कर सकते हैं अगर हम उन्हें मना करेंगे हम उनका वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगा तो वो हमें मार भी सकते हैं यहां पर न्यूजब प्रेस वाली की गारी को नई छोरा देखिए दिखाएर जड़ा यह तो आम पबलिक की की गारी है समझ सकते हैं आपको नौकरी चाहिए नहीं मिलेगी नौकरिया से ये कोई अभ्यर्थियों का काम नहीं है बिल्कुल नहीं है कोई अभ्यर्थी ये काम नहीं करेंगे देखे ये चानल वाले की गारी है बहुत सारे रिपोर्टर को भी मारा गया है भई अगर आप लोग की मांग है तो मांग ये अगर आपका अधिकार है तो मांगिए लेकिन यहां पर हिंसा मत कीजे आंग पबलिक को परेशान करना बंद कीजे पुलिस वालों को भी मारा जाता है ऐसे में क्या करेंगे पुलिस वाले ये तो बताएए मुझे मंत्री लोग आएंगे सरक पे मंत्री लोग आएंगे पब्लिक की रक्षा करने के लिए सरक पर इन आतंगवादियों से लड़ने के लिए मंत्री सरक पे आएंगे मुख्य मंत्री आएंगे नहीं आएंगे जो यहाँ पर रक्षा कर्मी है वो लड़ेंगे क्या करेंगे वो लोग मुझे ये बताई इन लोग को तो हतियार भी बढ़िया नहीं दिया जाता क्यों हतियार से लर सके इन आतंगवादियों से अब खूद बताई कितना मेहनत करके आदमिये के पाई जोर करके समान खरीदता है और एक जटके में